Assalamualaikum everyone, welcome to my channel Psychology Facts by Lara. So students, आज हम डिस्कस करेंगे objective part of 2018 Urdu medium psychology paper of FA part one, यानी कि फ़र्स्ट ईयर का हम हल शुदा साइकोलॉजी पेपर डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मेरे चैनल से रिलेटेड मिलती रहें। चलते हैं MCQs की तरफ। सो, सबसे पहला एमसीक्यू है, डैश के मुताबिक शऊर के मुताले को नफ्सियात कहते हैं। इसका सही जवाब है विलियम जेम्स। नंबर दो, एक मुआलजाती नफ्सियात दान डैश की तशख़ीस और इलाज करता है। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट या फिर मुआलजाती नफ्सियात दान ज़हनी बीमारी की तशख़ीस और इसका इलाज करता है। नंबर तीन पे है, डैश में कानून शिकनी और समाज दुश्मन किरदार का मुताला किया जाता है। दुश्मन आ, समाज दुश्मन किरदार यानी कानून शिकनी रिलेट करता है क्रिमिनल से, यानी कि जुर्म वगैरह से। सो जुरामी नफ्सियात इसका सही जवाब है। नंबर चार पे है, विल्हेम वुंट ने नफ्सियात की पहली डैश कायम की। सही जवाब है ए, लेबॉर्ट्री। सो सबसे पहली लेबॉर्ट्री जर्मनी में लिप्जिग के मकाम में विल्हेम वुंट ने बनाई, जिसके बाद जो है वो साइकोलॉजी या नफ्सियात को साइंसी एतबार से समझा गया, पहचाना गया। नंबर पाँच पे है, किसी भी तजर्बे का पहला मुताला, पहला मरहला डैश की तश्कील होता है। इसका सही जवाब है मफरूज़ा, यानी कि हाइपोथेसिस सबसे पहले ड्रॉ किया जाता है, बनाया जाता है, तभी तजर्बा आगे कंटिन्यू किया जाता है। नंबर छः पे है, दर्जा ज़ैल में कौन सा अमल तहकीक और रिसर्च का हिस्सा नहीं है। इसका सही जवाब है तशख़ीस। तशख़ीस की अगर हम बात करें तो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट यानी मुआलजाती नफ्सियात जो है वो तशख़ीस करता है, डायग्नोसिस देता है कि इस शख्स को ये बीमारी है। सो अगर हम रिसर्च की बात करते हैं तो ये रिसर्च का हिस्सा नहीं है। अस्बानिया यानी न्यूरॉन का कौन सा हिस्सा पैगाम वसूल करता है? इसका सही जवाब है डेंड्राइट्स यानी कि शजरिए। नंबर आठ पे है, तलाज़मी अस्बानिया यानी एसोसिएटिव न्यूरॉन्स हिस्सी और हरकी अस्बानियों अस्बानियों के डैश पाए जाते हैं, के दरमियान पाए जाते हैं। नंबर नौ पे है, ज़जाजी रतूबत डैश में पाई जाती है। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी, शबकिया यानी कि रेटिना में पाई जाती है, जो कि आंख का हिस्सा है। मुतलक हद यानी एब्सोल्यूट थ्रेशोल्ड से क्या मुराद है? इससे मुराद है तबई तवानाई की कम से कम हद।
यानी कि ऐसा मुहीत जो कि कम से कम जिसकी तवानाई है और वो महसूस किया जा सकता है हमारी सेंसेस के ज़रिए, हमारी हिस्सात के ज़रिए, सो इसको एब्सोल्यूट थ्रेशोल्ड कहेंगे। यानी ऐसा मुहीज जो कि कम से कम भी ऑब्ज़र्व किया जा सकता है हमारी सेंसेस के ज़रिए, तो इस पूरे प्रोसेस को या अमल को एब्सोल्यूट थ्रेशोल्ड कहेंगे। नंबर ग्यारह पे है, एक भट्टी के लिए थर्मोस्टेट ऐसे है जैसे डैश के लिए होमोस्टेसिस, जैसे जिस्म के लिए होमोस्टेसिस। अगर हम होमोस्टेसिस को समझें तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जिस्म ओवरऑल, जिस्म के अंदर के जितने भी अज़ा हैं वो हमेशा बगैर हर चीज़ को बैलेंस में लाने की कोशिश करते हैं। जब भी हम स्ट्रेस या एंजाइटी का शिकार होते हैं या अंदर हमारे कोई भी प्रॉब्लम्स होते हैं, कीमियाई रतूबतों में कोई मसाइल पेश आते हैं, तो जिस्म खुद ही कोशिश करता है कि अपनी ओवरऑल बैलेंस लेके आए और तमाम अंदर के जितने भी अवामिल हैं उनको बैलेंस कर सके। सो होमोस्टैसिस का यह मतलब है कि हमारे जिस्म के अंदर एक क्वालिटी है अपने आप को या अपने तमाम अवामिल को नॉर्मल कर सके, बैलेंस कर सके। बारह पे है, एपिसोडिक मेमोरी से मुराद डैश का हाफजा है। सही जवाब है इसका मखसूस वाक़यात। मखसूस वाक़यात जो हम सेव करते हैं अपने दिमाग में, तो एक ख़ास किस्म की मेमोरी कहलाती है जिसे हम एपिसोडिक मेमोरी कहते हैं। नंबर तेरह पे है, डैश की फराहमी में तातुल फौरी मौत का बाइस बन सकता है। सही जवाब है ऑप्शन बी ऑक्सीजन, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए। अगर इसकी फराहमी नहीं की जाती तो इंसान की मौत भी वाक़ हो सकती है। नंबर चौदह पे है, दर्जा ज़ैल में से कौन सा टेस्ट मारूज़ी है, यानी कि वह कौन सा टेस्ट है जो साइंसी एतबार से ज़्यादा ज़्यादा वैलिड कहलाया जाएगा या साइंसी कहलाया जाएगा। सो इसका सही जवाब है एम एम पी आई, जिसको मारूज़ी को बेसिकली Objective कहा जाता है, यानी इसकी रिलायबिलिटी ज़्यादा होती है बाकी टेस्ट बाकी टेस्ट से। नंबर पंद्रह पे है, नफ्सी जिनसी नशोनुमा का दौर डैश तक है। सही जवाब है पैदाइश से अठारह माह तक। फ्रॉइड की स्टे फ्रॉइड की जो स्टेजेस हैं जो दी थी नशोनुमा के बारे में, उसमें पहली स्टेज है जिसका दौर जो है वो पैदाइश से अठारह माह तक का है। नंबर सिक्सटीन पे है, डैश के ख़याल में हैजानी तजर्बा और तबई तब्दीलियों का एक ही वक्त में वाक़ होती हैं। ये कैनन बार्ड ने अपनी थ्योरी में कहा था कि हैजाना हैजानाती जो तजर्बा होता है और जो तबई तब्दीलियाँ होती हैं वो साथ साथ चल रही होती हैं, एक ही वक्त में हो रही होती हैं, जिसके बाद जो है हम हैजानात को महसूस करते हैं।
नंबर सत्रह पे है गुस्सा एक डैश हिजान है। इसका सही जवाब है मनफी। गुस्सा एक मनफी हिजान है। नंबर अठारह पे है प्रॉब्लम फोकस कोपिंग से क्या मुराद है? इसी स्टेटमेंट के अंदर ही हमें समझ आ रही है कि एक प्रॉब्लम से रिलेटेड इंसान जब आ, कोई ना कोई हल निकालता है, कोई ना कोई सोल्यूशन निकालता है, तो उससे क्या मुराद है? सही जवाब है इसका फसाद की वजूहात को समझना और दूर करना, यानी कि मसला क्या है, क्या क्या वजूहात थी और किस तरह से उनको टैकल करना है, उसी पे फोकस करना जो है वो प्रॉब्लम फोकस कोपिंग कहलाता है। नंबर 19 पे है वेस की पैमाइश के लिए इस्तेमाल किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? वेस एक टेस्ट है जिसकी फुल जो है फॉर्म है वेस्लर एडल्ट इंटेलिजेंस स्केल और ये ज़हानत को चेक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 20 पे है हरकी रकबा दिमाग के डैश में पाया जाता है। सही जवाब है इसका ऑप्शन ए जबई फिस में, यानी कि फ्रंटल लोब में पाया जाता है। और जबई फिस जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस जो है वो इस्तेमाल कर पे काम करती है, जिसमें हम कह सकते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग और जो मूवमेंट्स वगैरह हैं हमारी वो सारी की सारी जबई फिस जो है वो डील करती है और इसी से रिलेटेड जो है इसके सारे फंक्शंस जो हैं वो परफॉर्म करती है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट अगर हम लोब्स या फिस की बात करें तो जबई फिस होता है, यानी कि फ्रंटल लोब होता है। So students, thank you so much for watching this video और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मेरे चैनल से रिलेटेड मिलती रहें। Thank you.